हेलो, वेलकम टू माई एक्सल, मैं हूँ आपका एक्सल गुरू कमलेस, आज के इस एडियू में हम बात करेंगे कि कैसे हम मैक्स फॉर्मुले का यूज करते हैं, ठीक है, तो जिसके लिए यहां पर एक डेटा ठीट, मैंने अलोड़ी त्यार किया हुआ है, जिसमें कुछ प् प्राइंड है, उनके मॉडर नमबर है, प्रोड़क्ट टाइटल है, और उनका मर्पी है, ठीक है, सबसे पहले हमें यह जानना है कि मैक्स फॉर्मुला होता क्या है, ठीक है, अब जैसे आपको नाम सही पता चला हुआ हूआ कि मैक्स मीस, मैक्सिमम जो वैल्यू है, यह वो हमें बताता है, ठीक है, अब जैसे हमें यह जानना है कि जितने भी यह 18 प्रोड़क्ट है, ठीक है, जिनका यहां पर MRP दिया गया है, तो इनमें सबसे हाइस्ट जो प्राइस की वैल्यू है, वो कौन सी है, ठीक है, तो उसके लिए ही मैक्स फॉर्मॉला यूज होता है, ठ ठीक है, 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 ठीक मैक्सिमम वैलू है उसमें से वो जाननी है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा सारा जो बेटा है क्रॉम स्टार्टिंग वन से लेके 18 तक का स्लेट करके इंटर कर देना है ठीक है तो जैसे आपने इंटर करेंगे तो यहां पर इसने वैलू हमें बताई है कि 27,800 यह सबसे हाइस्या वाल्यू है ठीक है marks रोप इंटर कर दो सिंपल से फॉर्मृला है Looks formula इसको आपने तरीके के इससे आपका requirement है उसे साब सेुकılar ईयूजर कर सकते है ठीक है तो उम्मीद है आपको आज का ये Max Formula को बनाया गया वीडियो पसना होगा अगर आपने अभी तक MyExcel Channel सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें शेयर करें ताकि और लोगों भी हल्प मिल सेके ठीक है तो आज की वीडियो बस इतना ही है तो दुबारा आपके सामने आओंगा एक नए Formula के साथ तब तक के लिए Good Bye